हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आपके साथ नम्रता। दिल्ली के सिंघु बॉर्डर पर किसानों का आंदोलन जारी है और वो सरकार से कृषि कानूनों को लेकर अपनी मांग पर डटे हुए हैं। किसान आंदोलन को लेकर ट्विटर पर लगातार अपडेट्स दे रहे किसान एकता मोर्चा के हैंडल से एक फोटो शेयर की गई है जो सोशल मीडिया पर काफी वायरल हो रही है। इस फोटो में 62 साल की मंजीत कौर को दिखाया गया है, जो किसान आंदोलन में शामिल होने के लिए खुद जीप चलाकर पहुंची है। इस फोटो पर बॉलीवुड एक्ट्रेस Taapsee Pannu का भी रिएक्शन आया है। किसान एकता मोर्चा ने इस फोटो को ट्विटर पर शेयर करते हुए लिखा, 62 वर्षीय मंजीत कौर पंजाब के पटियाला से खुद गाड़ी चलाकर आंदोलन में हिस्सा लेने के लिए सिंघु बॉर्डर पहुंची है। इस फोटो को Taapsee Pannu ने अपने ट्विटर हैंडल पर शेयर करते हुए लिखा, चक दे फट्टे। Taapsee Pannu के इस ट्वीट से साफ है कि वो खुलकर किसानों का सपोर्ट कर रही हैं। बता दें, इस तरह सिंघु बॉर्डर पर आंदोलन के लिए लोगों के पहुंचने का सिलसिला लगातार जारी है और किसान अपनी मांगों को लेकर भी आंदोलन पर डटे हुए हैं। कुछ दिनों पहले बॉलीवुड एक्ट्रेस स्वरा भास्कर भी किसानों का सपोर्ट करने सिंघु बॉर्डर पर पहुंची थी। वहां उन्होंने किसानों से काफी देर तक बात की और उनका हौसला बढ़ाया। वहीं बात करें तापसी की, तो इससे पहले भी किसानों के समर्थन में वो कई बार बोल चुकी हैं। दरअसल कुछ दिनों पहले जब पंजाबी सिंगर गिप्पी ग्रेवाल ने किसान आंदोलन पर बॉलीवुड की चुप्पी पर सवाल उठाए थे, तब तापसी ने सीधा सीधा उन्हें जवाब देते हुए कह दिया था कि वो किसानों की बहुत इज्जत करती हैं। उन्होंने ट्वीट करके लिखा था, सर, जिन लोगों से आप आवाज उठाने की उम्मीद कर रहे थे, अगर उन्होंने कुछ नहीं किया तो आप दूसरों को भी उन्हीं के साथ शामिल नहीं कर सकते। ऐसा नहीं है कि हम कुछ सेलेब्स को खड़े रहने के लिए तारीफ की जरूरत है, लेकिन ऐसी बातों से हमारा मनोबल खराब होता है। इसके अलावा तापसी ने गिप्पी के दूसरे ट्वीट का जवाब देते हुए लिखा था, मैं समझ रही हूं कि आप क्या कह रही हैं सर, लेकिन पूरे बॉलीवुड का नाम लेना गलत है, क्योंकि उनमें हम भी कुछ लोग हैं जो सही के लिए अपनी आवाज बुलंद करते हैं। हम में से कुछ तो पंजाब के भी नहीं हैं, फिर भी आपके साथ खड़े हैं क्योंकि हम किसानों की इज्जत करते हैं। बता दें, तापसी और स्वरा के अलावा दिलजीत दोसांझ, प्रियंका चोपड़ा, सोनम कपूर समेत कई स्टार्स किसानों के सपोर्ट में बोल चुके हैं। वहीं केंद्रीय कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने हाल ही में किसान आंदोलन को लेकर कहा था कि सरकार खुले मन से किसान संगठन से बात करना चाहती है। अगर किसान बात करना चाहते हैं तो एक तारीख तय करके बताएं, हम बातचीत के लिए तैयार हैं। वहीं दूसरी तरफ किसान अपनी बात पर अड़े हुए हैं। वैसे तापसी से जुड़ी इस खबर पर आपका क्या कहना है, कमेंट करके हमें जरूर बताएं।